हालो एवरिवन, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल, मैं हूँ पूजा लूथरा दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कुछ ऐसे एक्यूप्रेशर पॉइंट्स जिन्हें स्टिमिलेट करके, जिन्हें दबाके, आप आसानी से अपना बजन कम कर सकते हैं, फैट से फिट बन सकते हैं हमारा पहला एक्यूप्रेशर पॉइंट है, इयर पॉइंट, ये हमारे फेस पर कान की बीचो बीच होता है, इसकी सही जगा जानने के लिए, आप अपनी रिंग फिंगर को अपने फेस पर, इयर लॉब्स के पास, जहां पर जॉर लाइन और कान जुडते हैं, वहां रखे और अपने जब्डे को, यानि जॉर लाइन को उपर और नीचे मूव करें, जैसा हम खाना चबाते हुए करते हैं, ऐसा करने पर आपकी एर लॉब्स के पास, जिस हिस्से पर आपको सबसे ज़ादा मूव्मेंट फील हो, वह हमारा वेट लॉस प्रेशर पॉइंट है, इस को आप फेस के दोनों तरफ रोजाना एक मिनट के लिए अपनी रिंग फिंगर से दबाए, याद रखिए कि आपको इन प्रेशर पॉइंट को दबाते वे बहुत हलका सा प्रेशर देना है, जोर से नहीं दबाना है, केवल इने स्टिमूलेट करना है, इसे दबाने से आप एक एपिटाइट कंट्रोल में रहेगी, आपकी क्रेविंगस कंट्रोल में रहेगी और आपका वर्जन घटेगा, हमारा नेक्स्ट एग्यो प्रेशर पॉइंट है, लिब पोइंट हमारे नाख और हमारे लिब्स के ठीक बीच में होता है, नाक के नीचे और लिप्स के ठ प्रेशर पॉइंट को रोज 3-4 मिनट तक दबाने से stress related मोटापा दूर होता है कई लोगों का weight इसलिए भी बढ़ता है क्योंकि वो stress में रहते हैं stress से उनके hormones imbalance हो जाते हैं जिससे वो मोटे होने लगते हैं तो इससे तनाव से related अगर मोटापा है hormonal imbalance से related अगर मोटापा है तो वो कम हो जाता है हमारा next pressure point है elbow point दोस्तों वजन कम करने के लिए शरीर का तापमान यानि की temperature सही रहना भी बहर सुरूरी होता है हमारी बाजू पर elbow के inner side में crease पर यानि elbow की जो line होती है उसके end में ये point होता है इस point को रोजाना एक मिनट से दबाने से हमारी बड़ी आंत और छोटी आंत की functioning improve हो जाती है शरीर से extra heat और unwanted moisture बाहर निकलता है जिससे weight loss होता है next acupressure point for weight loss is ankle point ये pressure point आपके tongue की inner side में ankle के exact 2 inch उपर होता है इस point को रोज एक मिनट तबाने से digestive system की functioning improve होती है कब जदूर होती है शरीर detoxify होता है और नतीजा क्या होता है? weight loss होता है next is knee point ये point आपकी knee cap यानि घुटने के ठीक नीचे आपकी leg की outer side पर बाहर वाले हिस्से पर होता है इस हिस्से पर आप रोजाना एक मिनट के लिए pressure दीजिए अपनी finger की help से और उसके बाद slowly slowly आपको fingers को release करना है इससे आपका blood circulation improve होता है metabolic rate बढ़ता है और इस point को दबाने से कई लोगों का एक ही दिन में एक pound वजन तक कम हो जाता है next is abdominal point ये point आपकी नाभी के आपकी belly button के ठीक 3 cm नीचे होता है इससे constipation दूर होता है body को strength मिलती है और toxins release होते है आप इस point पर अपने दो fingers रखिए और दो मिनट तक इन fingers से इस point पर massage कीजे हमारा last pressure point है abdominal sorrow point right in the line with the earlobs rib cage के ठीक end में abdominal sorrow point होता है इससे pate का ulcer, acidity, indigestion ये सब problems ठीक होती है appetite imbalance भी इससे दूर होता है left and right both sides के abdominal sorrow points को आपको दो मिनट तक finger की help से रोज दबाना है तो इससे आपका मुचापा कम होगा ये थे कुछ acupressure points जिने stimulate करके आप अपने metabolic rate को बढ़ा सकते है मुचापे को दूर कर सकते है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो फ्लीज लाइक के बटन पर हिट करना बिल्कुल मत भूलिए थमसब का बटन दबाईए अपने friends के साथ social media पर आप इस वीडियो को शेयर कर सकते है और अगर आपने मेरे channel को अभी तक subscribe नहीं किया है तो जरूर subscribe कर लीजिए क्योंकि रोज ऐसे ही health या beauty related वीडियो मैं आप तक पहुचाती रहती हूँ तो एक अच्छा सा वीडियो लेकर फिर मैं आपके पास आऊंगी तब तक के लिए take care of yourself बाई